दोस्तो गौवर्मेंट की तरफ से महिलाओं के लिए की स्कीम को चलाया जा रहा है जिसमें की डायरेक्टली महिलाओं के खाते में 5,000 रुपे की रासी DBT के माध्यम से फैजी जाती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस योजना के बारे में करते हैं तो कोन-कोन सी महिलाओं यहाँ पर अप्लिकेशन कर सकती है कोन-कोन सा eligibility criteria आपके पास में होना चाहिए और कोन-कोन से documentation आपको यहाँ पर लगेंगे किस तरह से आपको जो है अपने mobile से online आवेदन करना है पूरा process मैं आपको जो इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो आप सभी के लिए काफी जादा informative होने वाला है तो वीडियो को end तक जरूर से देखिएगा और हाँ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए इसी तरह का content आप लोगो को हमारे चैनल पर मिलता रहता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो है Google के search box में search कर लेना है SSUP जैसी आप यहाँ पर लिखेंगे SSUP तो आपके सामने आधार का official website आजाएगा आपको जो है इस वाली website को यहाँ से कर लेना है open अब दोस्तो जैसी आप इस वाली website को open कर लेते हैं तो आपके सामने इस तरह का interface page आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपको यहाँ पर एक login का button दिखाए देगा तो आपको जो है login वाले button पे click कर देना है जैसी आप login वाले button पे click करेंगे तो आपके सामने इस तरह का interface page आजाएगा तो यहाँ पर आपको जो है अपना आधार number इंटर कर देना है अभी दोस्तो जैसी आप अपना आधार का portal यहाँ पर login कर लेंगे तो आपके सामने इस तरह का interface page आजाएगा ठीके ना यहाँ पर आपको जो है काफी सारे options दिखाए देंगे तो यहाँ पर आपको एक option देखने के लिए मिलेगा bank sitting status का तो आपको जो है इस वाले option पर click कर देना है अब दोस्तो जैसी आप यहाँ पर click कर देते हैं तो आपके सामने यहाँ पर आपका जो bank है वो आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा कि कौन सा bank जो है आपके आधार के साथ में link है जिस पर कि आपका जो है government की द्वारा आधार से पैसा बहजा जाता है ठीके ना तो वो bank का नाम आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो dbt status है वो enable है कि नहीं है तो आपका यहाँ पर dbt active होना चाहिए ठीके ना अब दोस्तो अगर आपका जो है dbt active है तो फिर आपको क्या करना है फिर आपको जो है इस वाली website पर आ जाना है इसका direct link आपको नीचे वीडियो के description में मिल जाएगा अब दोस्तो जैसे आप इस वाली website पर आ जाते हैं तो आपके सामने इस तरह का interface page open हो जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं महिला एवं वाल विकास मंत्रा लेके द्वारा इस वाली योजना को जो है चलाया जा रहा है योजना का नाम है प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना दोस्तो प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना के अंतरगत जो है यहाँ पर गर्ववती महिलाओं को और जो इस्तनपान कराने वाली माताए होती है उनको government की तरब से पैसा दिया जाता है जिसमें कि यहाँ पर पहली संतान पर यहाँ पर government की तरब से 5000 रुपे की राशी दी जाती है और अगर माल लीजे दूसरी संतान आपके घर पे बेटी होती है तो उस condition में आपको 6000 रुपे की राशी आप यहाँ पर mobile number डालकर verify वाले बटन पर click करेंगे, तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का account create का form आ जाएगा, ठीके ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको account create कैसे करना है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है, ठीके ना, मतलब जो भी application यहाँ पर कर रहा है, उसका नाम आपको लिख देना है, इस state आपको यहाँ पर select कर लेना है, तो यह जो है scheme भारत के किसी भी state से आप बिलोंग करने वाले हैं, आप जो है इस वाली scheme में अपना registration कर सकते हैं, सभी state में scheme को live किया गया है, उसके बाद आपको अपना district chain कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना area select कर लेना है, कि आप जो है ग्रामिन चेतर के रहने वाले हैं, या आप अर्बन सहरी चेतर के रहने वाले हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ब्लोक स्लेक कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपना विलेज या वर्ड स्लेक कर लेना है ठीके ना उसके बाद यहाँ पर आपको जो है रिलेशनसिप विट बेनिफिशरी के साथ में आपका क्या रिलेशनसिप है आप जो है ब information को feel करने के बाद आप create account वाले button पे click करेंगे, आपका जो भी mobile number आपने यहाँ पर provide किया है, उस पर एक OTP भेज़ा जाएगा, OTP आपको यहाँ पर verify कर देना है, जैसे आप OTP verify कर देते हैं, तो फिर आपको जो है login के लिए कहा जाएगा, अगर आपको login का option नहीं आता है, तो घबराने की जरुवत नहीं है, आपको दो बाड़ा से home page पर चले जाना है, यहाँ पर आ जाने के बाद आपको जो एक बार फिर से citizen login वाले button पर click कर देना है, उसके बाद आपको जो mobile number से अभी आपने registration किया था, वो mobile number एक बार फिर से आप यहाँ पर enter कर देंगे, mobile number Shopify वाले button पर click करेंगे, जो भी आपका mobile number आपने provide किया है, उस पर एक बार फिर से OTP भेजा जाएगा, ठीके ना, OTP आपको यहाँ पर enter कर देना है, इस वाले capture को आपको यहाँ पर feel कर देना है, जैसे कि OTP हमारे पास आ चुका है, and validate वाले button पर click कर देना है, अब दोस्तों जैसे आप अपना OTP यहाँ पर validate कर देते हैं, तो आपके सामने इस तरह का dashboard आजाएगा, यहाँ पर जो भी candidate है, उसका नाम आपको दिखाए देगा, ठीक है ना, जिसके नाम से आपने ID create किया है, अभी यहाँ पर आपको जो ओपर की तरफ 3 line का एक option देखने के लिए मिल ज जाता है, आपको simply करना क्या है, beneficiary registration वाले button पे click कर देना है, तो जैसे आप beneficiary registration वाले button पे click करते हैं, तो यहाँ पर आपके सामने beneficiary registration का एक form खुल कर open हो जाता है, इस वाले form को आपको feel करना होगा, तो कैसे feel करना है, चले मैं आप लोगों को फटा-फट से बता देता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर आपको select कर ले रहा होगा कि beneficial जो है, किसी भी तरह से कोई center government का या government employee तो नहीं है, आप इसको अपने according yes no select करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा, क्या आप यहाँ पर application कर रहे हैं, पहले बच्चे के लिए कर रहे हैं, दूसर number of living children में आप जो है zero रखेंगे, अगर आप जो है second child के लिए कर रहे हैं, तो number of living children में आप एक रखेंगे, ठीक है ना, उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा, क्या beneficiary के पास आधार काड है, तो जैसे कि मैंने आपको starting में बताया है, कि सारा payment यहाँ पर आधार का जैसे के according आपको नाम यहाँ पर लिखना है, spelling mistake नहीं करनी है, आधा number आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, data of birth आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, तो age यहाँ पर आटोमेटिक आजाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको category select कर लेना है, ठीके ना, तो यहाँ पर आपको इता का है, आप यहाँ पर बताएंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको जो है, इलिजबिलिटी प्रूप में कुछ डाकुमेट आपसे मांगे जाएगे, ठीके ना, तो यहाँ पर जैसी आप क्लिक करेंगे, आपके सामने डाकुमेंट की लंबी से लिस्ट आजाएगी, जि अगर आपको पास में इसरम कार्ड है, तो आप अपका नाम है, तो आप अपका अप्लिकेशन कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपका जो आगनवाली कारी करता होती है, आसा एनेम कारी करता है, वो भी यहाँ पर अपना अप्लिकेशन कर सकती है, और अगर आपका जो है National Food Security Portal पर आपका रासन कार्ड बना हुआ है तो भी आप यहाँ पर application कर सकते हैं इन में से कोई भी एक criteria आपके पास में होना चाहिए हमारे पास में BPL का रासन कार्ड है तो हमने यहाँ पर BPL के रासन कार्ड वाले option को select कर लिया है अब दोस्तों जो document आप यहाँ पर select करेंगे उसका identity number आपको यहाँ पर enter भी करना होगा उसके बाद scroll down करके नीची की तरफ आजाएंगे उसी document को आपको यहाँ पर upload भी करना होगा ठीके ना उसके बाद यहाँ पर आपको important dates का एक column देखने के लिए मिल जाता है अब दोस्तों यहाँ पर एक condition आती है कि अगर बच्चे का जनम हो चुका है तो उस condition में आप yes करेंगे लेकिन बच्चे का जनम नहीं हुआ है तो उस condition में यहाँ पर आप इसको no करेंगे और यहाँ पर आप जो है एक approximate date डालेंगे जो कि डाक्टर ने आपको delivery की दी है ठीके ना आप दोनों condition में application कर सकते है गर्ववती महिलाये भी यहाँ पर application कर सकती है और जो इस्तनपान कराने वाली माता हैं वो भी यहाँ पर अपना application कर सकती है तो बच्चे का अगर जनम हो चुका है उस condition में अगर आप application कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको बच्चे का date of birth इंटर कर देना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको जो अपना address fill up कर देना होगा जो भी आपका present address है इस call down करके नीची की तरफ आएंगे इस state आपका पहले से selected रहेगा जो आपने profile create किया था उसके according district भी select रहेगा block भी select रहेगा village भी select रहेगा आपको simply area का postal pin code इंटर करना है और आपका जो अंगनवाली केंदर है उसको यहाँ पर select कर लेना है तो यहाँ पर आपको जो अंगनवाली केंदर select करते time एक चीज़ का ध्यान रखना है अगर आपके छेतर में एक अंगनवाली केंदर आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है आप उसको easily select कर सकते है लेकिन अगर मान लीजिए एक से ज़्यादा अंगनवाली केंदर आ रहा है आपका जो अप्लिकेशन है महिला एवं वाल विकास कारेले में भेज जिया जाता है वहाँ पर आपका जो अप्लिकेशन का रिव्यू होता है और आपकी जो ही information सही पाई जाती है तो आपका जो पैसा है dbt के माद्यम से आपके bank account में send कर दिया जाता है आप काफी सारे लोग जो है ये भी पूछते हैं कि सर हमने यहाँ पर bank account तो provide किया ही नहीं है तो यहाँ पर जितना भी सारा fund मिलता है वो आधार dbt system के माद्यम से मिलता है मतलब आपका जो है आधार नंबर से pay किया जाता है और आपका जो आधार नंबर है उससे आपका जो भी bank account का dbt इनेवल है उस वाले account में पैसा चला जाता है उसको भी आप जो ही check कर सकते हैं उस पर भी मैंने already वीडियो बना के रखा है अगर आपने नहीं देखा होगा तो इस वीडियो के end में आपको जो है मिल जाएगा तो दोस्तो इस तरह से आप जो है प्रधान मंत्री मात्र वंदना योजना के अंतरगत अगर आवेदन करते हैं तो गोर्मेंट के तरफ से आप जो है पांच हजार रुपे की राशी का benefit ले सकते हैं और अगर माल लीजे आप सेकंड चैल्ड गरले के लिए application करते हैं तो मैं मिलता हूं अफसे नेक्स वीडियो में किसी नई information के साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल रखिए जय हिन जय भारत